हम आए हैं एक गार्डन में। जी, गार्डन में, और जहाँ गार्डन है वहाँ गुलाब नहीं है, और सर्दियों के मौसम में ख़ास तौर से ऐसे बनता नहीं है। जी, जहाँ गार्डन है वहाँ तो गुलाब होने ही है, और सर्दियों में खिले हुए गुलाब होना निहायत ज़रूरी है। तो और मुझे मिल गया है वीडियो बनाने का एक वक्त। जी, शायद पब्लिक के बीच में मैं वीडियो बना पाती या नहीं बना पाती, लेकिन जहाँ केवल मेरी अपनी सखी है और बिल्कुल खाली वीरान पड़ा हुआ गार्डन है, हम ही दो हैं, तो वहाँ तो वीडियो बनता ही है। जी दोस्तों, देख लीजिए आप ये गार्डन का व्यू मेरे अपने शहर में है। हम यहाँ पर तिरुपति बालाजी एक नया मंदिर बना है, उसके दर्शन के लिए आए थे। तो मंदिर जो है अभी उसके पट खुले नहीं हैं, तो हमने कहा चलिए तब तक यहाँ पास में एक गार्डन दिखा और वहीं चले आए। जी दोस्तों, चलिए ये तो हुई बात कि हम यहाँ क्यों आए और क्या करने आए। अब ख़ास बात ये है कि मैं बताने जा रही हूँ इस गुलाब की बात कि इस गुलाब की केयर देखिए बहुत अच्छी तरह से की है। पहले तो हम अपनी पॉजिटिव निगाहों से इसकी केयर की बात देख लेते हैं कि कितना सजा के रखा है इस एक गुलाब के पौधे को। जी अब बात कर लें कि क्या कमी रह गई। हाँ देखिए इतने सुंदर सुंदर से गुलाब हैं, लेकिन कुछ कमी मैंने यहाँ पर देखी तो मैंने कहा कि चलिए अपने दोस्तों को भी बता दें, यदि उन्होंने लगा रखे घर में गुलाब के पौधे तो वो और ज़्यादा अच्छी तरह से इसकी फ्लावरिंग ले पाएँ। जी दोस्तों देखिए यहाँ पर ये जो पुराने फूल थे वो भी यहीं लगे हुए हैं। ये जो इसका पौधे का न्यूट्रिशन ले रहे हैं और कोई वैल्यू नहीं है अब इन फूलों की, बस केवल इस टहनी से लगे हुए हैं। और तो आप ज़रूर ज़रूर उसकी कटिंग कर दीजिए कैंची से, कैंची को सैनिटाइज करके, और इस तरह के आप मत रहने दीजिए, तो आपके पौधे पर बहुत अच्छे और ज़्यादा गुलाब आएंगे और बड़े गुलाब आएंगे। फूलों को इस तरह से टंगा बिल्कुल मत रहने दीजिए। जैसे ही आपका पौधे का फूल पूरा हो चुका हो, उसका टाइम पीरियड पूरा हो चुका हो, तो आप उसको ट्रिम कर दीजिए, आप उसको हटा दीजिए पूरी तरह से, ताकि आप ले सके बेहतरीन और बड़े-बड़े गुलाब। तो ज़रूर करेंगे ना आप ये काम। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये दी हुई छोटी सी ट्रिप अच्छी लगी होगी। हाँ जी, अच्छी तो लगनी ही है, क्योंकि नेचर को और ज़्यादा सुंदर बनाने की जो बात हमने आज कही है। और इस तरह से जब आप कटिंग करेंगे तो आप ले पाएंगे इतने बड़े-बड़े और इससे भी ज़्यादा सुंदर गुलाब। जी दोस्तों, वीडियो कैसी लगी कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। और आपके पास और भी कुछ हो गुलाब की केयरिंग के बारे में सुझाव तो आप वो भी मुझे शेयर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।